हर साल की तरह इस साल भी पूरे शहर में घरेलू और सार्वजनिक गणेश मूर्ति की स्थापना की गई। हर साल जिस उमंग और उत्साह के साथ बाप्पा का आगमन होता है, इस साल ये नहीं देखने मिला। जिस उत्साह के साथ बाप्पा का आगमन होता है, इससे भी ज्यादा उत्साह के साथ बाप्पा को विदाई दी जाती है। लेकिन इस साल उत्साह पर विघ्न आ गया है। देखिए एक खास रिपोर्ट।
गणपति बप्पा मोरिया, ये सुनते ही मन में एक उत्साह आता है। बप्पा के आगमन के लिए भक्त साल भर इंतजार करते हैं। बप्पा के ये दस दिन खास होते हैं। घर हो या सार्वजनिक पंडाल, दोनों जगहों पर सभी लोग एकत्रित होकर बप्पा के ये दस दिन का उत्साह मनाते हैं। लेकिन इस साल यह दृश्य नहीं दिखाई दे रहा है। इस साल बड़े ही सादगी से बप्पा का आगमन हुआ और इसी सादगी के साथ बप्पा का विसर्जन भी किया जाएगा। कोरोना संकट के बीच प्रशासन की ओर से गणेशोत्सव सादगी से मनाने की अपील की गई है। इसके लिए कुछ नियम भी लगाए गए हैं। इसमें सबसे अहम नियम यह है कि इस साल कोई भी गणेश की मूर्ति तालाबों में विसर्जित नहीं होगी। महापौर संदीप जोशी ने भी कोरोना संक्रमण ना बढ़े, इसके लिए जनता से अपील की है कि वह घर पर ही गणेश का विसर्जन करें। इसके लिए मनपा की ओर से व्यवस्थाएं भी की गई है। मनपा की ओर से मोबाइल विसर्जन वैन की व्यवस्था की गई है। साथ ही सभी मुख्य तालाबों पर कृत्रिम तालाब की व्यवस्था की गई है, जिससे तालाबों पर भीड़ नहीं होगी। इसी के साथ पीओपी की मूर्तियां तालाब में विसर्जित नहीं होगी। इस साल ना ही ढोल नगाड़े की आवाज सुनाई देगी और ना ही पटाखों की आवाज सुनने मिलेगी।